तो कैसे आप लोग दोस्तों अगर आप एक Android यूजर है तो आपको एक problem हर वक्त हर समय आती होगी कि आपके बैटरी की डिस्चार्ज हो जाता है यहां दोस्तों इसके कारण हम फोन को यूज कम करते हैं और चार्ज जादा करते हैं यहां दोस्तों यही चार्जिंग के टाइम ही हमारा जो फोन का सभी टाइम निकल जाता है लेकिन मैं आज आपको फाइब टीप्स बताऊँगा जिसके कारण आपका जो फोन की बैटरी लाइफ है वो टेन टाइम फास्टर चार्ज भी होगा और इंक्रीज भी आपका बैटरी लाइफ बहुत हो जाएगा तो आसा करत जो रेट कलर की सब्सक्राइब बटन उसको दावक हमरी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि ऐसी इंट्रेस्टिंग टिप्स और ट्रिक्स की वीडियो जो 100% वार्किंग होते हैं वह हम हर रोज लेकर आते तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे आप आपका टाइम न सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों अगर आप एक मेडी तरह लाइब वालपेपर या फिद अब कलरफुल एक वालपेपर आपकी फोन में सेट कर रखा है तो उसे प्लीज आप हटा दीजे डिलीट कर दीजे और एक ब्लैक वालपेपर चूज कर लेजे क्योंकि आपका ब्लैक वालपेपर चूज करने पर आपका फोन की जो बैटरी लाइप है वो टेंट टाइम इंक्रिस हो जाएगा क्योंकि आप जबी भी जो ब्लैक वालपेपर यूज करेंगे तो आपका जो फोन की पिक्सल है वो काम करना बंद कर देगा एक ही कलर में सब का बैटरी लेफ में वह बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा जी हां दोस्तों दोस्तों तो अगर आपने अपनी बैटरी को सेफ करने के लिए प्लेश्टोर से कोई बैटरी से बर डाउलोड करके अपकी फोन के इंस्ट्रॉल कर रखें तो आप प्लीज उसे अनिस्ट्रॉल या दिलीट कर दिजिए क्योंकि ओ आपकी बैटरी से बर एक्चुली में नहीं करता है वह सिर्फ आपकी फोन को हम पहुंचाते बहुत ही आपकी फोन को स्लो कर देता बैटरी और भी डिक्रिस हो जाते उससे अपक्पा कोई बैटरी से नहीं होता है और अगर आप चाहते है क्यां सेब हो जाएगा घयां दोस्तों। दोस्तो आगर आप इस समय कुछ काम नहीं कर रहा हैं तो प्लीज एक बड़ चेक कर लिए आपकी फोन के कोई background app चल रहे हैं एक की नहीं चल रहे है अगर बहुत सारे background आपकी phone में चल रहे है तो उसको आप delete कर दीजिए delete करने के बाद एक बार चेक कर दीजिए आपका data Bluetooth बगरा कॉम सा जो open है तो अगर चेक कर दीजिए जो ज़रूत आपको नहीं होगा वह आप आप कर दीजिए तो आपका battery जो है बहुत time save हो जाएगा आपको 100% guarantee के साथ यह बोलता हूँ अगर अगर अपने आपकी सब background जो एक पर क्लियर कर दी फिर भी आप सोच रहे है कि आपका battery जादा सेब नहीं हो रहा है तो मैं बता दो आपकी सारी background अभी भी clear नहीं हुई है उसको setting से सब कुछ clear या stop करने के लिए आपको जाना पड़ गया पहले जो setting में उसके बाद सब्सक्राइब करने चलिए stop बटन पर क्लिक कर देने पार इस सेटिंग से जो एफ हमारे फोन में स्टॉक हो जाएगा और यह हमारे फोन में कोई और ज्यादा बैटरी और ज्यादा डेटा नहीं कंजूम करगा इसका कारण हमका बैटरी वह बहुत ही सेव हो जाता है दोस्तों आप जभी फोन को चार्च करते हैं तभी यह ध्यान में रखिए कि आपका जो बैटरी वह मोर्दन 30% की नीचे आ गई है उसी समय आप फोन को चार्च करेंगे तो आपका बैटरी का जो पार्फॉम्मिंस आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा और अगर चार्ज हो तो आप देख लेना कि वह चार्च 100% नहीं हुआ आप मोर्दन 90% चार्च होने दी चीए उसके बाद आप डिस यह आप चार्च आप कर दीजिए तो ही आपका फोन की पर्फॉम्मिंस आपको अच्छा मिलेगा आपको बैटरी लाइब भी आपको बहुत दिन तर अच्छा मिल जाएगी तो दोस्तों आगर आप यह पांच ट्रिक्स को प्रॉपरली फॉलो करेंगे तो मैं 100% गार्टी के साथ आपको बहुत ही एक्स्पेंड हो जाएगा आपका फोन से बैटरी का बहुत ही अच्छा पापर्फॉम्मिंस आपको मिलेगा तो ऐसी चिप्स और ट्रि प्रवाइगे गर के हमने साथ जूले रहें मिलते ही एक निव वीडियो निव टपिक के साथ तब तरक लिए बाई जाए हिंद बंद मातरां